चाय, चाय बीना पकोड़ों की थोड़ी अधूरी से नहीं लगती है तो चाय के साथ पकोड़ों तो होने ही चाहिए पर क्या आपको पता है कि हम पकोड़ों को इंगलिश में क्या कहते हैं? सोची, टिक टिक टू, टिक टिक ट्री, सोची आपने? चलिए मैं भी कनिपर्म कर देती हैं पकोड़ों को इंगलिश में कहते हैं F-R-I-T-E-R-S अगर हम इस sentence को ऐसे बोले कि हम पकोड़े खा रहे हैं तो इसे हम कैसे बोल सकते हैं? इस sentence को हम एंगलिश में थी टाइप से बोल सकते हैं वी आर इटिंग फिटर्स, वी आर हैविंग फिटर्स, एंड वी आर टेकिंग फिटर्स, तीनों के मीनिंग एक ही होंगे, बठा, अगर आप चाहते हैं कि आपके इंगलिश जादा एडवांस और जादा इंप्रेसिव लगे, तो मैं प्रिफर करूँगे कि आप हैव का यू स्टेक है, तो आप कमेंट भी ज़रूर करें, बबाई